Hey guys, welcome to my channel. तो कैसे हैं आप सब? तो ये देखिए, आज मैंने बनाया करेले का भरवा। आप देख सकते हैं मेरा भरवा कितना अच्छा बनकर रेडी हुआ है। तो ये इसके लिए मैंने दो करेले को लिया है और दोनों करेले का ऊपर का जो छिलका है उसे हम निकाल लेंगे। ये देख सकते हैं आप, दोनों करेले का छिलका इसी तरह तरीके से हम निकालेंगे। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब के बगल में जो बेल आइकन है उसे भी ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि आपको मेरी नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशन चली जाए और आप मेरी वीडियोस को देखें। तो ये देखिए, मैं इस तरीके से छीलकर कट कर ली हूँ। एक करेले में मैंने तीन टुकड़ा कटा काटा है, तो आप देख सकते हैं। फिर इसे मैं अच्छी तरीके से वॉश कर लूँगी तीन चार पानी लेकर, और फिर इसे हम कुकर में ट्रांसफ़र करेंगे। कुकर में डालकर इसे हमें बॉईल करना है। तो ये देख सकते हैं आप, देखिए इसमें मैंने वन बॉल के करीब पानी डाला है। अब इसमें मैं थोड़ा सा नमक डाल दूँगी और चारों तरफ से इसे मैं मिक्स कर दूँगी ताकि हमारा जो नमक है वो एक जगह ना रहे, सभी जगह मिक्स होकर जाए। और ये देखिए, एक दूसरी तरफ मैंने ये लहसुन लिया है, लहसुन को हम अच्छी तरह से छील लेंगे। और दो प्याज मैंने लिया है, प्याज को भी हम छील लेंगे। और ये देखिए, मीडियम साइज़ का ही मैंने प्याज लिया है और सबको मैं छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लूँगी। बिल्कुल छोटा बारीक बारीक काटना है, जिससे कि जो हमारा हमारा मसाला है उसमें अच्छी तरीके से मिल जाए ये प्याज। तो इस तरीके से देखिए हम कट कर लेंगे। अब चलिए हम देखते हैं कि हमारा करेला कैसा तैयार हुआ है। तो ये देखिए, करेला हमारा बॉयल हो चुका है। अब इस सारे करेले को हम निकाल लेंगे एक बर्तन में और थोड़ा ठंडा हो जाए तो इससे हम बीज को भी निकाल लेंगे। अब चलिए इसके लिए मसाला बनाते हैं। तो मसाला बनाने के लिए मैंने वन टेबल स्पून के करीब मस्टर्ड सीड्स लिया है और ये गार्लिक जो मैंने छील कर रखा था वो, और फिर ये प्याज है, आधा प्याज मैंने उसी में से लिया है, मतलब हाफ प्याज लिया है वन पे प्याज में से। और ये देखिए हमारा जो कढ़ाई में गया ये सरसों तेल जो गर्म हो गया तो इसमें मैंने प्याज को डाला है और फिर मैं मसाला डालूँगी। इसमें मैंने कोई छौंका नहीं लगाया है, तो बस प्याज को ही मैं डाली हूँ। और फिर मैं मसाले को मसाले को अच्छी तरह से हम भून लेंगे और फिर इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे, जैसे कि हो गया काली मिर्च जीरा पाउडर, ये हो गया आमचूर पाउडर, और फिर ये गया धनिया पाउडर, फिर जाएगा हल्दी पाउडर, ये नमक गया स्वाद के अनुसार। अब हल्दी पाउडर डालेंगे, फिर इसमें थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। ये सभी चीज़ों को डालकर मसाले को हम अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे।
आप देख सकते हैं मसाला हमारा फ्राई हो रहा है। और ये जो मैंने बीज रखा था ना, इसे बीज में हम ऐड कर देंगे और बीज भी हमारा अच्छे से भून जाएगा क्योंकि अभी इसमें बहुत सारा ऑयल है। तो आप चाहें तो इसे अलग से भी फ्राई करके डाल सकते हैं या फिर नहीं भी डाल सकते हैं, बट मुझे अच्छा लगता है वो बीच बीच में कभी कभी आता है ना बीज, तो अच्छा लगता है खाने में। तो मसाला हमारा फ्राई हो चुका है, इसे मैंने निकाल लिया। अब चलिए इसे भरते हैं करेले के अंदर। ये देखिए इस तरीके से मैं मसाले, सारे मसालों को सब करेले के अंदर डाल दूँगी और फिर इसे फ्राई करूँगी। ये देखिए इस तरीके से आप। और दूसरे तरफ मैंने गैस पर तेल भी कढ़ाई रखा है, इसमें तेल डालकर मैं तेल को गर्म करने के लिए छोड़ दूँगी ताकि जब तक मैं उसमें भरूँ और हमारा तेल गर्म हो जाए। फिर देखिए मैं इसमें ट्रांसफ़र कर दी हूँ और करेले को मैं अच्छी तरीके से तल लूँगी, फ्राई कर लूँगी। ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है करेले का भरवा। सब, सबको नहीं पसंद होता है, जो करेला नहीं खाते हैं उन्हें नहीं पसंद होता है, जो जो खाते हैं उन्हें बहुत अच्छा लगता है। हम लोगों को ये बहुत पसंद है करेले का भरवा। आप देख सकते हैं कितना अच्छा क्रिस्पी ये हुआ है फ्राई। अब चलिए इसे हम निकालते हैं। ये देखिए करेला मेरा फ्राई हो गया है। अब इसे हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र करते हैं। इसी तरीके से मैं जो बचे हैं रेस्ट करेला उसे भी फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं मेरा करेला का भरवा आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। Okay bye bye.